हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम विनीत पांडे, आप देख रहे हैं class 8 maths 2Pi classes। बच्चों इस वीडियो में page no 181 पर इस TRY THESE को हम सॉल्व करेंगे। बच्चों आपके NCERT class 8 mathematics mensuration book में ये दिया हुआ है, ठीक है ना बच्चों। इसके पहले का वीडियो अगर आपने नहीं देखा है जहां हमने surface area of cuboid के बारे में बात करी हुई है, तो उस वीडियो को जरूर आप देख लें, आपको बहुत अच्छी वहां से नॉलेज होगी, ठीक है ना। बहरहाल इस क्वेश्चन को तो यहाँ मैं बताऊंगा ही। आइए बच्चों हम स्टार्ट करते हैं। कह रहा find the total surface area of the following cuboids, ठीक। तो ये क्यूबॉइड दिया हुआ है और एक ही क्यूबॉइड है, इसका हमको टोटल surface area निकालना है, ठीक। टोटल surface area, अब देखिए टोटल surface area का मतलब क्या होता है बच्चों, ये क्यूबॉइड है, जैसे समझ समझो ये क्यूबॉइड है, क्यूबॉइड है ये, ठीक। अब इस क्यूबॉइड में टोटल 6 रेक्टेंगुलर फेसेस होते हैं, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, टॉप पे और बॉटम पे, ठीक। तो ये होती है इसकी लेंथ, ये होती है इसकी ब्रेथ और ये होती है इसकी हाइट, ठीक। लेंथ, ब्रेथ और हाइट। ओके स्टूडेंट्स, तो इसका जो टोटल एरिया का, टोटल surface area का फॉर्मूला होता है वो 2 in the bracket L B plus B H plus H L होता है, मैंने आपको बताया था। अब मैं बताना ये चाहता हूं यहाँ, अगर इसी क्यूबॉइड को आपने ऐसे खड़ा कर दिया, कोई बात नहीं, ये देखो, मतलब पहले ये पड़ा हुआ क्यूबॉइड था, अब ये खड़ा हुआ क्यूबॉइड है इस तरीके से, ये ऐसे, हालांकि वही वाला क्यूबॉइड नहीं है, कोई दूसरा क्यूबॉइड है, बट फिर भी क्यूबॉइड ऐसा हो या ऐसा हो फर्क नहीं पड़ता है। अगर ये ऐसा था तो ये लेंथ हो गई, ये ब्रेथ हो गई, ये हाइट हो गई। अगर ये ऐसा खड़ा हो जाएगा तो ये लेंथ हो गई, ये ब्रेथ हो गई और ये हाइट हो गई। क्या दिक्कत है, ये लेंथ, ये ब्रेथ, ये हाइट, या फिर आप ऐसा बोल सकते हो ये हो गई इसकी लेंथ, ऐसा बोल सकते हो, ये लेंथ हो गई, ये ब्रेथ हो गई और ये हाइट हो गई, ठीक। तो ज्यादा टेंशन नहीं लेना आपको, आपको बस यहाँ total surface area of cuboid का फॉर्मूला याद होना चाहिए। जिनको नहीं याद है मैं आपको बनाना बता देता हूं बच्चों। देखिए total surface area of of cuboid का जो फॉर्मूला होता है वो किस तरीके से हम बनाते हैं, इसको भी आप देख लो। सबसे पहले आप एक साइकिल में एल लिखो, बी लिखो, एच लिखो, ठीक। यहां पे देखिए बच्चों, एक साइकिल में इस तरीके से एल लिखो, बी लिखो, एच लिखो, साइकिल में ये ऐसे, ऐसे और ऐसे, ठीक। अब कुछ नहीं करना आपको, यहां से 2 लिखना है और ब्रैकेट में एल इंटू बी करो पहले, यानी कि एल बी, एल बी का मतलब एल इंटू बी, और प्लस बी इंटू एच यानी कि बी इंटू एच और प्लस एच इंटू एल, बस यानी कि एच एल, बस खत्म, ठीक। एल और बी के बीच में कोई साइन नहीं है, यानी कि मल्टीप्लाई है, यहाँ मल्टीप्लाई है और यहाँ मल्टीप्लाई है, ठीक है ना। So 2 in the bracket L into B, फिर प्लस बी इंटू एच और प्लस एच इंटू एल, ऐसे साइकिल बना के आप याद कर लोगे, ठीक। अब इस फिगर को देखो, पहले फर्स्ट वाले फिगर पे हम ये फॉर्मूला अप्लाई करने जा रहे हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इसकी लेंथ कितनी है, 4 है, देख सकते हो आप, ये इसका लेंथ है, ठीक। या आप इसको लेंथ ना मान के इसको लेंथ मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, उससे फर्क नहीं पड़ता है। चलो आप इसको लेंथ ले सकते हो, ये देखिए ये लेंथ है, ठीक। और ये हो गई इसकी ब्रेथ 4 सेंटीमीटर और हाइट कितनी हो गई, हाइट की वैल्यू कितनी हो गई इसकी 2 सेंटीमीटर। ला के यहाँ रख दीजिए, इसका आंसर आ जाएगा बच्चों। सो फर्स्ट वाले का हम आंसर करने जा रहे हैं, अभी हम फर्स्ट वाले का करने जा रहे हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। नाउ देखो 2 लिखा है, 2 ऐसे ही लिखेंगे, ब्रैकेट में एल इंटू बी, एल की जगह क्या लिखोगे आप, एल की जगह 6, तो एल की जगह 6 इंटू बी की जगह कितना लिखोगे 4, और plus B into H, B की जगह हम क्या लिखेंगे, फोर इंटू में एच की जगह हम कितना लिखेंगे, टू, समझ रहे हो ना, एल की जगह सिक्स, बी की जगह फोर और प्लस लगाए, प्लस लगा दिया, बी की जगह फोर और एच की जगह two. Okay students, now plus H into L, H कितना है आपका टू है और इंटू में एल, एल कितना है बच्चों, एल है आपका सिक्स, ठीक। नाउ सॉल्व करेंगे, ये वाला टू ऐसे ही रहेगा और ब्रैकेट में ध्यान दें सिक्स फोर का कितना होता है ट्वेंटी फोर और प्लस फोर टू का कितना होता है एट होता है और प्लस टू सिक्स का कितना होता है ट्वेल्व होता है, ये लीजिए, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखो ये जो टू है बाहर है ना, यहाँ मल्टीप्लाई भी होता है, यहाँ कुछ नहीं, इसका मतलब क्या है मल्टीप्लाई, यानी कि टू इंटू, अब सुनो इस ब्रैकेट में जितने भी नंबर है इनको पहले आप ऐड कर दीजिए। चलिए ऐड करिए बच्चों, कितना होगा ट्वेल्व प्लस एट कितना होता है ट्वेंटी, भाई ट्वेल्व प्लस एट कितना होता है ट्वेंटी, ट्वेल्व प्लस एट ट्वेंटी और twenty plus twenty four, twenty plus twenty four कितना हो जाएगा फोर्टी फोर, ठीक है, ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी फोर करो कितना हो जाएगा बच्चों फोर्टी फोर हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स, यानी कि इस ब्रैकेट में आएगा कितना फोर्टी फोर आ जाएगा यहाँ पर, ठीक। सो ये वाला जो ब्रैकेट पूरा सॉल्व करके आया ये आ गया 44, ये देखिए, यानी कि ये जो बाहर टू बैठा हुआ है ये मल्टीप्लाई करेगा किसको 44 को, और यहाँ से आपका जो आंसर आएगा टू फोर ज़ा एट, टू फोर ज़ा एट, यानी कि 88, और एरिया का यूनिट क्या हो जाएगा, क्योंकि लेंथ ब्रेथ हाइट सेंटीमीटर में, इसलिए जो एरिया का यूनिट होगा वो होगा सेंटीमीटर स्क्वायर। ओके स्टूडेंट्स, तो फर्स्ट वाले का जो एरिया आ गया आपका, ठीक है, फर्स्ट वाले का जो टोटल surface area आ गया, टोटल surface area को शॉर्ट में मैं टी एस से लिखता हूँ, क्या लिखता हूँ टी एस ए, टी का मतलब टोटल, एस का मतलब सरफेस, ए का मतलब एरिया। टोटल surface area कितना आ गया इसका 88 सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया, ठीक है बच्चों, कर लीजिए फर्स्ट वाले को फटाफट। अब मैं सेकंड वाले का आपको निकाल के दिखाता हूँ, चलिए। सो स्टूडेंट्स यहाँ पे मैंने लाइन ड्रॉ करी और ये सेकंड फिगर है आपका, ठीक, ये लीजिए सेकंड फिगर में अगर आप ध्यान देंगे बच्चे तो आप लेंथ को चाहें, देखो बात समझो, आप एल कितना लोगे फोर और बी कितना लोगे आप फोर, ये एल है बी है, और इस बार एच कितना लोगे टेन सेंटीमीटर, ये मैं दिखा दे रहा हूँ, क्या कैमरे में दिख रहा है मेरे, यस, एच की वैल्यू कितना लोगे टेन सेंटीमीटर, कैमरे में दिख रहा है भाई, हाँ ठीक है ठीक, तो एच की वैल्यू कितनी लोगे टेन, लगा दो फॉर्मूला, क्या दिक्कत है। सो टोटल surface area क्या होगा formula, two in the bracket L into B, यहां से देख लो फॉर्मूला नहीं याद है तो L into B plus B into H plus H into L, ठीक है, प्लस बी इंटू एच और plus H into L. Okay now यहां से आ जाइए two in the bracket L into B, L की जगह कितना रखोगे फोर सेंटीमीटर इंटू में बी, बी कितना है इसका फोर है, और plus B into H, B की जगह फोर और इंटू में एच, एच कितना है टेन है, और plus H into L, H की जगह हम टेन और एल की जगह हम कितना रखेंगे, एल की जगह हम फोर रखेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स, ये लीजिए सॉल्व करेंगे इसको। So two in the bracket, देखो फोर फोर जा होता है सिक्सटीन और प्लस फोर टेन जा होता है बच्चों फोर्टी और प्लस टेन फोर जा होता है फोर्टी, ठीक है स्टूडेंट्स। नाउ अब ध्यान दें ये टू है यहाँ मल्टीप्लाई होगा ना, कुछ नहीं तो मल्टीप्लाई होता है, ठीक है ना। सो टू इंटू, अब देखो सिक्सटीन प्लस फोर्टी प्लस फोर्टी, देखो फोर्टी प्लस फोर्टी कितना होता है एट्टी, एट्टी प्लस सिक्सटीन कितना होता है नाइन्टी सिक्स, क्या मैं सही हूँ? फोर्टी प्लस फोर्टी कितना होता है एट्टी, एट्टी प्लस सिक्सटीन कितना होता है नाइन्टी सिक्स, तो यहाँ ब्रैकेट में बचेगा नाइन्टी सिक्स, यानी कि स्टूडेंट्स टू इंटू, अब यहाँ बचेगा नाइन्टी सिक्स, ठीक। सो टू सिक्स का कितना होता है ट्वेल्व, और वन जाएगा यहाँ पर, इसमें वन जाएगा कैरी, टू नाइन एटीन प्लस वन नाइनटीन, ये लीजिए कितना आ रहा है answer one ninety two centimetre square. Okay students, इस तरीके से जो सेकंड वाला फिगर है उसका जो surface area है वो कितना है, इसका जो टोटल surface area है सेकंड वाले का ये है आपका स्टूडेंट्स कितना, ये है आपका 192 centimetre square. Okay students, two six twelve, one two nine eighteen plus nineteen, yes. तो बच्चों नोट कर लीजिए।